दोस्तों, मेरे पास xiaomi का एक नया प्रोडक्ट आ चुका है। ये है वो प्रोडक्ट, ये है Mi portable electric air compressor. अब ये जो प्रोडक्ट है इसे मैंने xiaomi के ही वेबसाइट से ऑर्डर किया था। प्राइसिंग तभी था two thousand two hundred and ninety nine rupees. Pricing बहुत ही बढ़िया है, लेकिन ये चीज़ क्या है मैं आपको बता दूं। ये बेसिकली कह सकते हैं कि एक तरह से air pump है, ऑटोमेटिक air pump है, जो Cycle में, Motorcycle में, फुटबॉल में या फिर जो गाड़ी का टायर है उसमें भी हवा भर सकता है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी unboxing करके बताता हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग और portable प्रोडक्ट है, देखते रहिए। तो दोस्तों ये देखिए, ये है वो product Mi portable electric air compressor digital pressure display के साथ में आता है। इसमें प्रीसेट्स दिया हुआ है, बहुत ही कॉम्पैक्ट है और लाइट वेट है। बिल्ट इन लिथियम बैटरी के साथ में आता है, जो की स्पेसिफिकेशंस है यहाँ पर दिया हुआ है। तो चलिए मैं आपको डायरेक्टली इसकी unboxing करके बताता हूँ। ये लीजिए, बॉक्स को मैं खोल देता हूँ। इनफैक्ट आज की तारीख में इस लॉकडाउन के समय ये बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, और ख़ास करके अगर आपके पास गाड़ी है तो। तो ये देखिए, बॉक्स में आपको ये portable electric air compressor मिलने वाला है। इस प्रकार का दिखता है, एक ताले की तरह दिख रहा है, लेकिन ये इतना भारी नहीं है और बहुत ही काम की चीज़ है आज की तारीख में। इसके अलावा बॉक्स में आपको ये यूज़र मैनुअल मिलता है, जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। और यहाँ पर कुछ और चीज़ें हैं, इन्हें भी मैं बाहर निकाल देता हूँ। तो ये एक पाउच दिया हुआ है जिसमें आप ये जो Compressor है इसे स्टोर कर सकते हैं। और इसके अलावा इस पैकेट के अंदर USB to micro USB data cable है, ताकि इसमें जो बैटरी है उसे आप चार्ज कर पाएँ। और ये देखिए, ये कुछ वॉल्व अडेप्टर्स दिया हुआ है, जैसे कि ये वाला जो अडेप्टर है इसे आप जो फुटबॉल है उसमें डाल सकते हैं, फुटबॉल में हवा भरने के लिए। और उसी प्रकार से ये एक और अडेप्टर दिया हुआ है। जैसे कि मैंने कहा, Cycle, Motorcycle, फुटबॉल, वॉलीबॉल और car में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अब ये जो कैरी पाउच है इसमें मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ। इसके अंदर ये छोटा सा पाउच दिया हुआ है, एक छोटा सा कंपार्टमेंट है इसके अंदर ही। और इस कंपार्टमेंट में ये देखिए यहाँ पर वेलक्रो लगा हुआ है और यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं आप स्टोर कर सकते हैं। ये लीजिए इस प्रकार से। और ये जो Compressor है बाद में आप इसमें डाल सकते हैं। फ़िलहाल मैं आपको बताता हूँ कि ये जो Compressor है किस प्रकार से काम करता है और इसके फीचर्स क्या है। ये देखिए, इसकी जो बिल्ड और फिनिशिंग है बहुत ही बढ़िया है। इसकी जो बॉडी है ये प्लास्टिक की बनी हुई है और यहाँ पर कुछ बटन्स दिया हुआ है जिसका उपयोग करके आप जो सेटअप है Compressor का वो कर पाएंगे। और नीचे की तरफ यहाँ पर माइक्रो यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है जिसका उपयोग करके इसमें जो बैटरी है, वैसे इसमें 2000 mAh की बैटरी है, उसे आप चार्ज कर पाएंगे। यहाँ पर कुछ वार्निंग इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है और ये फिल्म लगा हुआ है, इसे मैं निकाल देता हूँ। यहाँ पर जो डिस्प्ले है इसके ऊपर भी ये फिल्म लगा हुआ है, इसे मैंने निकाल दिया है। तो इसे अगर आपको उपयोग करना है, इसे आपको ये जो भाग है जहाँ पर रेड सर्कल है इसे आपको पुल करना है। ये देखिए इस प्रकार से ऑटोमेटिकली जो डिस्प्ले है ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए PSI का ऑप्शन है और ये जो ऑप्शन है इसे सेलेक्ट करते ही देखिए यहाँ पर Cycle, ये है Motorcycle, स्कूटर, ये है car और ये है ball. तो ये ऑप्शंस आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखें तो पीएसआई बार का ऑप्शन आपको मिलता है। ये जो ऑप्शन है यहाँ पर आप पीएसआई सेट कर सकते हैं कितना चाहिए आपको इस प्रकार से। उदाहरण के तौर पे अगर आपको गाड़ी में हवा भरना है तो ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। गाड़ी में बाय डिफ़ॉल्ट बार दिखाता है, लेकिन अगर आप ये जो बटन है इसे प्रेस करके होल्ड करेंगे तो ये केपी में आ गया है। प्रेस करके होल्ड करता हूँ, अब पीएसआई में आ गया है। आमतौर पे जो गाड़ी है उसमें मैं 33 पीएसआई का जो हवा है वो भरता हूँ, तो यहाँ पर इस प्रकार से सेट कर सकता हूँ। और उसके बाद मुझे ये जो बटन है इसे प्रेस करना है, तो इस प्रकार का आवाज़ करने वाला है। यहाँ से हवा निकलती है बाहर और यहाँ से जो हवा है वो गाड़ी का जो टायर है उसमें भर जाएगा। तो इस प्रकार से आप इसका उपयोग कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। वैसे यहाँ पर जो car का ऑप्शन है मैंने पीएसआई पर सेट किया हुआ है, लेकिन अगर मान लीजिए आप फिर से car ऑप्शन में जाते हैं तो वापस बार में आ जाता है। तो ये जो 33 पीएसआई है ये तकरीबन 2.2 बार है। तो अगर आप इसे याद रखेंगे तो आपको ये जो बार बार जो बार है उसे चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, बार टू पीएसआई। तो इसका उपयोग करके आप आसानी से गाड़ी में हवा भर सकते हैं। एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, यहाँ पर ये लाइट दिया हुआ है जो कि अंधेरे में काफ़ी काम में आता है, उसके लिए ये बटन यहाँ पर दिया हुआ है, इसे मैं प्रेस करता हूँ, ये देखिए। तो ये एक तरह से छोटा सा टॉर्च लाइट भी इसमें दिया हुआ है जो कि काफ़ी काम में आता है। रात में मान लीजिए गाड़ी में आपको हवा भरनी है तो ये लाइट का आप उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक बहुत ही बढ़िया डिवाइस है जिसे आप अपने घर पर उपयोग कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर आपके पास गाड़ी है तो आपको डेफिनेटली इस प्रकार का जो डिवाइस है compressor, air compressor, ये खरीदना चाहिए। इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आज की तारीख में जितनी भी गाड़ियाँ अवेलेबल हैं मार्केट में, उनमें ट्यूबलेस टायर आते हैं। और ट्यूबलेस टायर का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि रात को आपने गाड़ी को पार्क किया हुआ है और मान लीजिए उसमें पंचर है, तो जो एयर है वो धीरे धीरे निकलता है, मतलब कि सुबह तक जो टायर है एक तरह से पंचर हो जाता है। लेकिन जब आप सुबह जाते हैं तो आप देखते हैं कि टायर पंचर हो गया है। तो दो ऑप्शन हैं, एक तो आप टायर को चेंज करें वहीं पर, या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आप किसी टायर रिपेयर वाले को बुलाएँ और वो टायर को निकालेगा और जो स्पेयर टायर है वो लगाएगा। लेकिन सबसे बेस्ट ऑप्शन है इस प्रकार का डिवाइस का उपयोग करना, क्योंकि ये जो ट्यूबलेस टायर जो होते हैं, अगर ये पंचर भी होगा और उसमें आपने हवा भर दी तो वो जो हवा है वो धीरे धीरे निकलने वाली है। मतलब कि अगर आपके पास इस प्रकार का डिवाइस है और टायर पंचर हो गया है तो आप इस डिवाइस का उपयोग करके उसमें हवा भर सकते हैं और एटलीस्ट जो पंचर रिपेयर शॉप है वहाँ तक तो आप आसानी से ड्राइव करके जा सकते हैं। इस प्रोडक्ट का जो स्पेसिफिकेशंस है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। इसमें 2000 mAh की बैटरी है और जब कभी आप इस ट्यूब को इस प्रकार से बाहर निकालेंगे तो ये देखिए ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है और इस ट्यूब को जब आप अंदर डालेंगे थोड़ा सा आप पुश करेंगे तो ये ऑफ हो जाता है। इसका जो इन्फ्लेशन प्रेशर रेंज है ये 0.2 से लेकर 10 बार है या फिर 3 से लेकर 145 psi है। वैसे एयर प्रेशर रेफरेंस टेबल जो यूज़र मैनुअल है उसमें दिया हुआ है, तो वहाँ से भी आप रेफरेंस ले सकते हैं कि कितना एयर भरना है, उदाहरण के तौर पे ball में या फिर Cycle का जो टायर है उसमें। मैंने Cycle का जो टायर है उसमें हवा भरने की कोशिश की है और ये देखिए इस प्रकार से ये काम करता है। पहले तो आप जो पीएसआई है वो सेट कर सकते हैं या फिर जो मोड दिया हुआ है Cycle मोड, उसे सेलेक्ट कर सकते हैं और वहाँ पर भी आप पी एस I set कर सकते हैं। 40 सेट किया हुआ है जो कि स्टैंडर्ड है Cycle के लिए। अब डिपेंड करता है आप जो रेफरेंस टेबल है उसका उपयोग कर सकते हैं, देख सकते हैं कि कौन सा सेटिंग ठीक रहेगा। इनफैक्ट टायर को दबा कर भी आप चेक कर सकते हैं Cycle पर। तो ये इस प्रकार से काम करता है और ऑटोमेटिकली जो लेवल आपने सेट किया हुआ है पीएसआई का या फिर बार का, उस वैल्यू पर जाकर ये ऑटोमेटिकली रुक जाता है। वैसे अगर आप चाहें तो बीच में भी स्टॉप कर सकते हैं। वैसे इसका बैटरी परफॉर्मेंस कैसा रहेगा वो मुझे नहीं पता, लेकिन इसमें तीन बैटरी लेवल इंडिकेटर्स हैं। जो एलईडी लाइट है उससे आपको पता चल जाएगा। वाइट मतलब कि ऑलमोस्ट फुली चार्ज है और ऑरेंज मतलब कि कह सकते हैं कि 75 से लेकर 25 परसेंट तक का जो बैटरी है उसमें अवेलेबल है। और रेड अगर दिख रहा है एलईडी पर, मतलब कि 20 परसेंट से कम बैटरी बचा हुआ है, आपको वो चार्ज करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये है Mi portable electric air compressor. वैसे मुझे ये बहुत ही बढ़िया प्राइस में मिल गया है, two thousand two hundred and ninety nine rupees. जहाँ से आप इसे खरीद सकते हैं उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।